हाय एवरीवन, स्वागत है आपका। तो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चल रहे Nagpur Test, पहले टेस्ट मैच का दूसरा दिन ख़त्म हो चुका है और भारत ने इस बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में अगर बात की तो पहले मैच में अपनी पकड़ मजबूत कर ली है। अभी हालाँकि सिर्फ दूसरा ही दिन जो है वो टेस्ट मैच का ख़त्म हुआ है, लेकिन जिस प्रकार से बात की जाए भारत ने लाजवाब आज परफॉर्मेंस यहाँ पर दिखाई है। डे वन के कंप्लीशन पर भारत का स्कोर 77 रन था एक विकेट के नुकसान पर। इस समय भारत जो स्थिति में है डे टू स्टम्प्स के बाद 321 रन यहाँ पर है और सात विकेट के नुकसान पर, यानी कि आज मात्र छः विकेट गंवाए हैं भारत ने। पूरा दिन यहाँ पर खेल खेला और यहाँ पर लाजवाब परफॉर्मेंस, कप्तान Rohit Sharma Hitman, जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम। एक सेंचुरी जो है यहाँ पर उन्होंने लगाई, 120 रन बनाए जिसकी बदौलत टीम जो है 300 का आंकड़ा पार कर पाई। और ना ही सिर्फ Rohit Sharma यहाँ पर तारीफ़ करनी होगी जिनका कंट्रीब्यूशन रहा, चाहे वो रविचंद्रन अश्विन हो नाइट वॉचमैन के रूप में, और आकर के आपने 23 रन बनाए यहाँ पर, जिसमें हमें एक सिक्स भी देखने को मिला। तो अश्विन ने यहाँ पर बखूबी अपना काम किया है, एक नाइट वॉचमैन के रूप में आए थे, हालाँकि और रन जो है उनसे एक्सपेक्ट किए जा सकते थे। पुजारा ने थोड़ा सा निराश किया, विराट कोहली कुछ खास नहीं कर पाए, सूर्य कुमार यादव जल्दी आउट हो गए। लेकिन उसके बाद आए हमारे धुरंधर ऑलराउंडर ravindrajadeja, क्या ज़बरदस्त वापसी की, आते ही पाँच विकेट लिए। पाँच विकेट लेने के साथ साथ बल्लेबाजी की बात की जाए अभी नॉट आउट हैं, कल तीसरे दिन भी खेलेंगे, छियासठ रन पर खेल रहे हैं इस समय, 170 गेंदों का सामना कर चुके हैं। अगर बात की जाए डेब्यूटेंट यहाँ पर श्रीकर भारत, वो कुछ ज़्यादा कमाल नहीं कर पाए, आठ रन पर आउट हो गए। और Axar Patel लाजवाब परफॉर्मेंस, बावन रन पर नाबाद खेल रहे हैं इस समय Axar Patel और ravindrajadeja दोनों लेफ्ट हैंडेड, अगर बात की जाए तो लेफ्ट हैंडेड बॉलर हैं, लेफ्ट हैंडेड दोनों बल्लेबाज हैं, तो इनकी जोड़ी इस समय कमाल करती हुई। एक और कोइंसिडेंस ये है कि ये दोनों जो है वो गुजरात से आते हैं, तो यहाँ पर एक अच्छी पार्टनरशिप बिल्डअप होती हुई दोनों के बीच में। 321 रन सात विकेट के नुकसान पर भारत इस समय लीड कर रहा है 144 रन से। अभी मात्र दो दिन हुए हैं, लेकिन इस बीच एक नाम और जो यहाँ पर बेहद ज़रूरी है वो है Todd Murphy, ऑस्ट्रेलिया के स्पिनर। क्या गेंदबाजी कर रहे हैं, लाजवाब। सात विकेट गिरे हैं भारत के और जिसमें से पाँच विकेट Todd Murphy के नाम है। और ये डेब्यू मैच है उनका, डेब्यू मैच में ही पाँच विकेट, और वो भी पहली इनिंग्स में, यानी कि ये खिलाड़ी ने दिखा दिया है कि आने वाले समय में इसका जो करियर है वो कितना ज़बरदस्त जो है वो रहने वाला है। लाजवाब गेंदबाजी कर रहे हैं, बड़े-बड़े विकेट लिए आते ही। अगर बात की जाए तो यहाँ पर के एल राहुल को एल बी डब्ल्यू किया, अश्विन को एल बी डब्ल्यू किया, पुजारा को आउट किया, उसके बाद कोहली को आउट किया, सूर्य कुमार यादव को लियोन ने, नेथन लियोन ने आउट किया और श्रीकर भरत को यहाँ पर आउट किया जो मर्फी ने लाजवाब गेंदबाजी की है, सात में से पाँच विकेट लिए। कमिंस ने जो है बेहतरीन विकेट ली Rohit Sharma की, एक बड़ी इनिंग्स जो है कंप्लीट की Rohit Sharma की, वहाँ पर 212 गेंद में 120 रन की। अब देखना होगा कि तीसरे दिन जो है वो किस प्रकार भारत खेलता है, क्योंकि ये अगर पहला टेस्ट मैच इसमें अगर ज़्यादा मजबूती से भारत जीतेगा तो वो एक ऑटोमेटिकली मेंटल प्रेशर जो है वो क्रिएट होगा टीम ऑस्ट्रेलिया के लिए, क्योंकि यहाँ पर अगर बात की जाए अभी तीन मैच और हैं बाकी, इसके बाद जो है टेस्ट चैंपियनशिप का फिनाले जो है उसकी टिकट यहाँ से मिल सकती है टीम इंडिया को, और सामने ऑलरेडी ऑस्ट्रेलिया फिनाले में पहुँच चुकी है, तो इसलिए ये बेहद महत्वपूर्ण सीरीज़ है। और तीसरे दिन के खेल की बात की जाए तो यहाँ पर मैं चाहूँगा कि Axar Patel और ravindrajadeja इस समय खेल रहे हैं। लास्ट जो है वो बैटिंग यहाँ पर पार्टनरशिप क्रीज पर चलती हुई इस समय, और टेस्ट चैंपियनशिप के लिए बहुत ज़रूरी है कि ऑलराउंडर हमारे पास ऐसे हों। अभी देखिए नौवें नंबर पर आए हैं Axar Patel, तो नौवें नंबर तक बल्लेबाजी जो है भारत के पास है, ऐसे ऑलराउंडर की बेहद ज़रूरत है। और बॉलिंग में भी कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, बैटिंग में भी कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं। मैं चाहूँगा कि तीसरे दिन अभी जो 321 रन है ये बढ़ करके पहले जो लंच से पहले का खेल रहेगा उसमें किसी तरह जो है 400 रन तक पहुँचा जाए, चार सौ सवा चार सौ रन तक जो है पहुँचा जाए, उसके बाद जो है रन को एक्सेलरेट किया जाए और बिना विकेट गंवाए। चार सौ सवा चार सौ मैंने इसलिए कहा कि विकेट नहीं गंवाए यहाँ पर। और दूसरी तरफ जो बात की जा रही थी लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन की, हमने इस बारे में आपको बताया था कि उनके लिए मुश्किल होगी, लेकिन दोनों बल्लेबाजों ने तो कमाल करके दिखा दिया यहाँ पर, क्या लाजवाब बल्लेबाजी कर रहे हैं यहाँ पर। और कहीं ना कहीं वो जो डर है वो डर ऑस्ट्रेलिया के बैट्समैन में था जो भारतीय बल्लेबाजों में नहीं देखने को मिल रहा है। अच्छे कॉन्फिडेंस के साथ खेल रहे हैं, इसकी बदौलत दूसरे ही दिन 144 रन की जो है लीड ले ली है। अब यहाँ से टीम इंडिया को चाहिए कि कम से कम ये 144 रन की जो लीड है इसको दूसरे दिन के बाद अगर बात की, तीसरा दिन अब जो आने वाला है, तीसरे दिन टी से पहले पहले जो है इस लीड को 144 से बढ़ा करके 250 से 300 रन तक ले जाया जाए और टी के बाद जो है आमंत्रित कर सकते हैं ऑस्ट्रेलिया टीम को, या फिर और ज़्यादा जो है रन एक्सेलरेट कर सकते हैं कि 300 से ऊपर भी अगर ये लीड चले जाए। हालांकि इसके बाद जो है वो बैट्समैन नहीं बचे हैं, तो अभी ये टारगेट लेकर के चलना चाहिए कि कम से कम जो है 250 रन यहाँ से जो है उसकी लीड दी जाए और उसके लिए पहला जो लंच से पहले जो खेल रहने वाला है, फर्स्ट हाफ जो रहने वाला है, मतलब क्वार्टर भी कह सकते हैं उसको, उसमें यहाँ पर विकेट बचा करके रन एक्सेलरेट किए जाएं। उसके बाद जब लंच के बाद आएँ तो फिर जो है रनों में इजाफा किया जाए, बिल्कुल वहाँ पर ताड़ फाड़ जो है बल्लेबाजी करें ताकि ये लीड 250 से 300 तक पहुँचे। अब देखना होगा तीसरे दिन का खेल क्या रहेगा। आपको क्या-क्या सही लगा दूसरे दिन? भारतीय टीम की तरफ से बात की जाए, ravindrajadeja ने अच्छी परफॉर्मेंस की है, Rohit Sharma, Axar Patel, और वहीं दूसरी तरफ तारीफ बनती है तो वो बनती है Todd Murphy की। डेब्यूटेंट 5 विकेट 7 में से पहली इनिंग्स में लाजवाब परफॉर्मेंस। आपका क्या कहना है? आप हमारी, आपकी जो भी राय है आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। अब देखना होगा कि तीसरे दिन भारत इस टेस्ट मैच को अपनी झोली में कितना और ज़्यादा जो है वो पक्का करता है।